नमस्कार दोस्तो आप देख रहे हैं न्यूश टोडे देश के सभी करमचरी जरूल देखें NPS की पूरी रासी आपको कभी भी नहीं मिलेगी NPS की सच्चाई सुनें और सुनकर ज़्यादा ज़्यादा सेर आगे जरूल करें तो दोस्तो आज के करमचरी समाचार में आफ सबका स्वागत है और आज की वीडियो देश के उन सभी करमचरी चैफिर वो सरकारी हों या प्राइबेट हों जिनको NPS मिलेगा तो उसकी सच्चाई की आपको हम इस वीडियो में बताएंगे आप उसको द्यान से सुनें एक कस्टमर ने जो अपनी नोकरी 11 साल करने के बाद नोकरी छोड़ने के बाद पूछा था कि NPS कितना मिलेगा तो NPS अधिकारी ने कह जवाब दिया आफ सुनें अधिकारी ने को लाइक करें जदा ज़्याद शेयर जरू करें और आगे आपको आपको इसी लेटेस नीश नीश ना ना भूलें सब्सक्राइब और बेर के लिए करके दो चलिए शुरू करते हैं जान लेते हैं लैट्स गो अधिके सब्सक्राइब मेरा जो भी पैसा है उसको में रिफंड करना चाहता हूं उसको कैसा करना पड़ेगा जो भी पैसा है वो पूरा रिफंड नहीं होता हां उसमें से कुछ पोर्चन पेंचन में जाता है आपके चाहने से नहीं होता एंट्यस का जो फंड है उसमें सिस्थम ऐसा ही है कि पैंचन इस कंपल सरी तो पैंचन कब से चलो होगा आपको एक फार्म बरके देना होता है जब आपका फार्म आएगा इमिजेटली नेक्स मन्से पैंचन आ जाएगा आपको कितना मिलेगा व यह पैंचन के लिए बचेगा या इसमें से कुछ रिफंड होगा उसमें से कुछ रिपांड होगा ना या तुटे पर्सेंट परसेंट आपको रिटन होगा ठीक है और रिमेनिंग जो रहेगा पैंचन में जाएगा मैं बता रहा हूं और शीटे लगश चुबीस अजार बचता है आपका और ठीटेटू की एज में आपको तीन अजार तीन सो रुपए प्रॉक्सिमेटली पैंचन आता है पर महना हर महना इमिजेटली स्टार्ट होगा यह ठीक है और यह आपका चुछ लगश चुबीस नामेन अगर बच्चा नहीं है बच्चा किसी ने किसी को मिले जो भी आपके बाद होगा ना अइसे तोड़ी होता सर्टा जब जब हम जिंदा में पैसा नहीं तो मरने के बाद के बाद क्या करता को नहीं नहीं यह आपके ऊपर नहीं है सर एंपेस का फॉर्मेशन ही इसलिए हुआ है कि इससे पेंशन लेना चाहिए अगर यह पूरा रिफंट दे देंगे तो इस इस्पीन का मतलब नहीं है ना गौर्मेंट ने इसको बनाए ऐसा है वह तो ठीक यह लेकिन आप हमाँ यह तो मिले गए नहीं किसी भी हालत में आपको नहीं मिले गई है इसकी सकत्रांस एक अरे सर यह एंपी शका फंट है ना नेश्नल पेंशन सिस्टम का फंट है तो पेंशन ही स्कंपाल सरी अंच्छा कि लिए मलागा पैसा पूरा मिल जाता है और अध्टी है आई पेंशन से पेंचन कंपल सरी है लेकिन में नहीं होता है यह कि आपका ओफिस में पैसा डाला हुआ है यह टोटल क्लग्ड फंड है यह एंटायर फंड आपका नहीं है आपके ओफिस का भी हाफ कॉंट्रिबूशन इसमें है इसलिए यह फंड पेंचन बनता है पूरा वापस नहीं होता यह सर कितना मिले घर मैना 3,000 ? जब तक मैं यह नहीं हो तैसे चैनल आपको मिलेगा और डेथ के बाद 36ाग चोबीस अशार 9 मिन को वापस होगा यह रख पूरत वापस देंगे उनको pension देने का भी option है मैंने जाने साल पूरए सरिस्ट कर लें थीक पूरी से नहीं मिलेगा 60 इर के भी हो जाएंगे तो भी पूरा पैसा नहीं मिलेगा pension कंपल शरी है सब्सक्राइब करते हैं गवर्मेंट के लिए अभी फंड गवर्मेंट के पास ही है आप फॉर्म बढ़के दोगे तब अभी 2004 का बाद जो भी बढ़ती हो उनको तो पैंशन नहीं है और आपको नहीं हमको भी वैसा ही मिलेगा मैं भी जब रिटार हूंगा तो मुझे ऐसा ही पेंशन लेना है जब 20 साल के बाद बताई कितना फंड रहेगा आपका इसका डबल भानिजाए जाए गजाएगा देतों नहीं कर सकते कि सब्सक्राइब यह तो पॉलिसी है जो फॉलो करना है आपको भी हमको भी अब यापको आगे लेना है तो प्रसेस करिए नहीं तो छोड़ श्रेस पड़ा रहेगा एक लिस्ट तभी आपको मंत्री जार तीन सो रूपे मिल रहा है यह लिए आपको 41,000 रुपिज आपको मिलेगा वो भी आप लूज करेंगे ना आप एरली लेते हैं तो 41,000 आपको मिलता है एवरी एर, उस पैटा को कोई इन्वेस्ट करिया आप, यह एरली मिलेगा यह, एरली भी ले सकते हैं, ऑप्शन है उसमें, अब पहले बर कितना मिलेगा मैं, मैं अभी लेना चाहता हूँ, एरली में, एरली में आएगा 41,000, अभी पहले बरी 41,000 मिलेगा यह ओर एच साथ को अभी, एरी एर 41,000 आपको मिलेगा लाइफ लॉंग, जी सर, मैं आभी यह क्या रहाँ सर, मैंने एप्रिल पहले बर्लाय पैने, के से मैं आपको अप्लाय कर दिया, एप्रिल पहले तारिक मेर इसे फोर्ट यॉन तयरे लेस्ट मि लेजे ना कोई बात नहीं फोड़ को बहए जाता है पांच फोड़ को जाता है कि अच्छा प्रणसफर हो जाएगा उस दिन पॉलिशी बन जाएगा और नेक्स से यह यह आपको आने लगेजाओ लोगों ने डाला हुआ है कुछ होता नहीं है क्योंकि यह तो आपका इसमें असेमली में ना गौर्मेंट ने मिलके डिसाइड किया हुआ है वो तो किया सर लेकिन आपने से बोला है हमें पेंचन नहींचे पूरा फंड चाहिए यह यह है इसमें कहां है इसा सर आपके लिखने से वह एप्लिकेशन रिजेक्ट हो जाएगा सिधा है अच्छा ठीके जो रूल है वो तो फॉलो करना है ना अभी आप यह बताव मुझे अगर आपका डिपार्टमेंट आपको पेंशन देरा होता तो मंत्ली पेंशन देता ना कि आप मुझे आप उनको नहीं सब्सक्राइब लगेते तो फूरा पंदरा साल का सेलरी वन टाइम में ले लिए आपने तो इस अपर यह बोल रहा है अगर 20 साल करने के बाद कम से कम चीज चले उनको इंफरमेशन नहीं है आप 20 साल के बात किया चाली साल के बाद भी लोगे तो पेंशन इस अंपु इसका आठर में नहीं दे सकता आपको गवर्मेंट ने रूल बनाया है सेंट्रल गवर्मेंट ने अभी 2004 से पहला है उनको जीपिएप में करता है जो यह चार के पहले बाद वालों को तो सभी को कंपल से लिए ना आप यूर नौट दो उनली परसन और इंडिया में यह हो या या जी आले तो मेरा भी सइओगा इसके लिए नहीं है कोई यह नहीं है इसी सकता दूसरे्मिने कर सकता है नहीं कर सकता उसका पूरा पॉर्मेंट ने बना के रखा है जैसा ऊदोने पुशीजर आपको भी हम गो भी अश्जिक होगा और कुछ नहीं अपको पोलो इमेल आइडी बोलो मैं बेजता हूं आप लगे तो आप बेजना नहीं तो आप आईडल पढ़े रहें दो कोई प्रब्लम नहीं पॉर वन स्पेलिंग बोलो जी ए एन आई जी ए आर जी ए ए आर फॉर वन याट जीमेल लटकम याट जीमेल डोटकम हां जल्ट मैंने बेज दिया आप पेकर लो में पूरा देटिल सेर मेरे आपके बात है लेकिन हम लों सर्विस कर रहें ना इंटिर फामर तंका तंका के लि बार होगे उसमें अभी नूकल करना क्या फैदा है इसमें कोई फाइदा नहीं है अब सही बोल रहे हूं बस यह हमारे नंबर कमा और जमा कर लो और यह कार साल के बारत से मिलेगा बाद यह है कि अभी कुछ फोई इसने कुछ में कर सकता और खिए ओघ्डिया देख लीजि ये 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 ओूब